हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है राष्ट्रमंडल खेलों से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं, ठीक है, वो सारे आज एमसीक्यू के माध्यम से करने वाले हैं। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जो है वो इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि आगामी जितने भी एग्जाम होंगे वहां पर यहां से जो है वो प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो एक से दो नंबर के प्रश्न तो यहीं से जो है वो आपके पूछ लिए जाएंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को आपको जरूर देखना है। और स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहेंगे, यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए कल ही इसका जो है वो समापन हुआ है आठ अगस्त को, तो सारे जितने भी मेडल वगैरह जितने भी मिले हुए हैं तो वो सारे एमसीक्यू के माध्यम से जो है वो करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक जो है वो आपको वीडियो देखना है। और यदि आप लोगों को इनमें से किसी भी एक प्रश्न का या किसी भी प्रश्न का आंसर मालूम हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं राष्ट्रमंडल खेल 2022 के प्रश्न। ठीक है, तो देखिए इसके अंदर में जो है पहला प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत कब से हुई। देखिए राष्ट्रमंडल खेल जो है वो ये कब से स्टार्ट हुए थे, ठीक है, वो आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर जो है वो ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा 1930। 1930 से जो है वो राष्ट्रमंडल खेलों की जो है शुरुआत की गई थी। ठीक है, देख लेते हैं थोड़ा सा फैक्ट। तो देखिए राष्ट्रमंडल या जिसको हम Commonwealth Games कहते हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय बहुखेल प्रतियोगिता है जिसमें राष्ट्रमंडल देशों के एथलीट जो है वो शामिल होते हैं। यह आयोजन जो है वो पहली बार 1930 में हुआ था तथा तब से हर चार साल पर यह होता है। भारत ने जो है वो हिस्सा नहीं लिया था 1930 वाले में, ये वाला जो है वो फैक्ट याद रखिएगा। ठीक है, और ये हर चार साल में जो है वो ये प्रतियोगिता होती है। ठीक, दूसरा प्रश्न है कि पहले राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था। तो जो पहला राष्ट्रमंडल खेल है वो आप सभी को मालूम पड़ गया कि 1930 में हुआ था, और ये पहला ही बार कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था हैमिल्टन में, हैमिल्टन कनाडा। ठीक है, तो याद रखिएगा कनाडा के हैमिल्टन शहर में 1930 में जो है वो ये पहला आयोजन जो है वो इसका किया गया था और जिसमें भारत ने हिस्सा नहीं लिया था। तीसरा प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेलों को 1930 से 1950 तक किस नाम से जाना जाता था। तो देखिए यहां पर जो है वो मैं आप लोगों को फैक्ट जरूर बताऊंगा। तो यहां पर देखिए किस नाम से जाना जाता था, तो ब्रिटिश एम्पायर गेम्स के नाम से जाना जाता था 1930 से 1950 तक, जब इसकी शुरुआत हुई थी तब। देखिए यहां पर क्या है, तो ये आयोजन जो है वो पहली बार 1930 में हुआ था, हैमिल्टन शहर में हुआ था तथा तब से ये हर चार साल पर होता है। राष्ट्रमंडल खेलों को 1930 से 1950 तक क्या कहा जाता है, ब्रिटिश एम्पायर गेम्स कहा जाता था। फिर उन्नीस सौ चौवन से 1966 तक क्या कहा जाता है, British Empire and Commonwealth Games. उसके बाद 1970 से 1974 तक क्या कहा जाता है, ब्रिटिश Commonwealth Games के नाम से जाना जाता था। और 1978 से इसे हम Commonwealth Games के नाम से जो है वो जानते हैं। तो ये जानकारी जो है वो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं।
राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कितने वर्ष बाद होता है? तो राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हर कितने वर्ष बाद होता है? अभी शुरू में भी हमने बात की है इसके बारे में, तो चार वर्ष बाद होता है, ठीक है। लेकिन ये दो वर्ष बीच में जब है ये नहीं हुआ था, तो कौन कौन से दो वर्ष में नहीं हुआ था? 1942 में नहीं हुआ था और 1946 में नहीं हुआ था। इस टाइम जो है वो वर्ल्ड वॉर चल रहा था, जिसके कारण जो है वो ये राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो है वो नहीं हो सका था। और ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपसे जो है वो एग्जाम में पूछ लिया जा सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। राष्ट्रमंडल खेलों के बाईसवें संस्करण का आयोजन कहाँ कहाँ किया गया? तो ये तो आप सभी को मालूम होगा कि जो है वो राष्ट्रमंडल खेलों के बाईसवें संस्करण का आयोजन जो है वो कहाँ किया गया। तो देखिए ये 28 जुलाई से लेकर 8 अगस्त तक जो है वो इसका आयोजन जो है वो किया गया 2022 के अंदर में, ठीक है। तो ये कहाँ किया गया? तो ये किया गया बर्मिंघम में। बर्मिंघम कहाँ है? तो इंग्लैंड में, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो है वो इसका आयोजन किया गया। तो इंग्लैंड के बर्मिंघम बर्मिंघम में जो वो बाईसवें राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन 28 जुलाई से 8 अगस्त तक जो है वो किया गया, ठीक है, तो याद रखिएगा। छठवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 का उद्घाटन किस स्टेडियम में किया गया? तो कौन से स्टेडियम में किया गया? तो ये अलेक्जेंडर स्टेडियम में जो है वो इसका उद्घाटन किया गया और समापन भी जो है वो अलेक्जेंडर स्टेडियम में ही किया गया, तो याद रखिएगा। तो बर्मिंघम के बर, समापन समारोह जो है वो अलेक्जेंडर स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। यह जो वही जगह है जहां पर उद्घाटन समारोह का आयोजन भी किया गया था, तो याद रखिएगा। सातवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कितने देशों ने हिस्सा लिया? तो कितने देशों ने हिस्सा लिया यहाँ पर? तो ये क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बहत्तर देशों ने जो है यहाँ पर हिस्सा लिया। आठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। आठवां प्रश्न है 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों का शुभंकर क्या है? ठीक है, तो शुभंकर जो है वो अक्सर जो है वो एग्जाम में जो है पूछा जाता है, तो इसको आईएमपी टिक कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है वो ये पिक भी दिख रहा है शुभंकर की, तो शुभंकर का जो है वो क्या नाम था? तो ये था पेरी द बुल. क्या था? पेरी द बुल. तो याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो खेलों का शुभंकर जो था पेरी द बुल था, ठीक है, तो याद रखिएगा। नौवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आदर्श वाक्य क्या था? तो यहां पर बताना है कि आदर्श वाक्य क्या था। तो आदर्श वाक्य था सभी के लिए खेल। क्या था? सभी के लिए खेल। ये राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आदर्श वाक्य था, ठीक है। तो बर्मिंघम खेलों 2022 का आदर्श वाक्य जो था सभी के लिए खेल। साथ ही कॉमनवेल्थ 2022 का विजन जो था वो लोगों को एक साथ लाना, स्वास्थ्य में सुधार करना और बदलाव के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना। इसमें भी अहम यह है कि मेजबान कभी न भूल पाने वाले खेल कराना चाहते थे, ठीक है। तो याद रखिएगा आदर्श वाक्य क्या था? सभी के लिए खेल। दसवां प्रश्न है कि ब्रिटेन में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो है वह कितनी बार किया जा चुका है? तो यदि 2022 को मिला दिया जाए तो कितनी बार किया जा चुका है? तो यहाँ पर जो है वो तीन बार जो है वो इस खेल का मतलब राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो है वो किया जा चुका है। लेकिन सबसे ज़्यादा बार कहाँ पर किया जा चुका है ये पूछा जाएगा तो वो कहाँ पर किया गया है, तो वो ऑस्ट्रेलिया में किया गया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। देखिए तीन बार जो है वो किया गया ब्रिटेन में, सबसे ज़्यादा बार आयोजन जो है वो ऑस्ट्रेलिया में किया गया है, तो कितनी बार किया गया है, पाँच बार जो है वो ऑस्ट्रेलिया में किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। ग्यारहवां प्रश्न है कि भारत ने कौन से राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो है वो किया था? तो भारत ने जो है वो उन्नीसवें, कौन से नंबर का, उन्नीसवें नंबर का आयोजन जो है किया था। कहां पर किया था? दिल्ली में, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इसी टाइम जो है वो भारत ने सबसे ज्यादा जो है वो मेडल भी जीते थे, 101 मेडल जीते थे इस टाइम पर भारत ने, ठीक है। तो उन्नीसवें जो है वो 2010 में नई दिल्ली में जो है वो किया गया था भारत में, ठीक है, याद रखिएगा। बारहवां प्रश्न है कि भारत के कुल कितने खिलाड़ियों ने इसमें हिस्सा लिया, मतलब कि 2022 के राष्ट्रमंडल खेल में भारत के कितने खिलाड़ियों ने जो है वो हिस्सा लिया। तो देखिए हिस्सा कितने खिलाड़ियों ने लिया, दो, दो सौ तेरह, दो सौ तेरह खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। इससे पहले इसमें 215 खिलाड़ी जो है वो हिस्सा लेने वाले थे, लेकिन नीरज चोपड़ा और ऐश्वर्या इन दोनों ने जो है, इन दोनों के ने जो है वो इस खेल में आयोजन नहीं लिया। नीरज चोपड़ा जो थे उनको जो है वो इंजरी के कारण वो नहीं ले पाए और ऐश्वर्या जो है वो कोविड पॉजिटिव पाई गई थी, इसलिए नहीं, नहीं वो उसमें हिस्सा ले पाई। तो कितने हो गए, 213। लेकिन इसमें पूछा जाए कि कुल जो है वो सदस्य कितने गए थे, खिलाड़ी और अधिकारी मिलाकर, तो 320 हो जाएंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट को याद रखिएगा। भारत के कुल 200 खिलाड़ी, 213 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। इससे पहले 215 थे, लेकिन नीरज चोपड़ा और ऐश्वर्या इसमें शामिल नहीं हो पाए, इसलिए जो है वो 213 खिलाड़ियों ने इसके अंदर में हिस्सा लिया। तेरहवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेलों में पहली बार किस प्रतियोगिता को जो है वो शामिल किया गया? तो आप सभी को मालूम है कि राष्ट्रमंडल खेलों में कौन से प्रतियोगिता को जो है वो पहली बार शामिल किया गया, तो महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट को, जिसके अंदर में महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट ने जो है वो अच्छा प्रदर्शन करते हुए सिल्वर मेडल प्राप्त किया है, ठीक है, सिल्वर मेडल प्राप्त किया है, याद रखिएगा। चौदह प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक, जो ध्वज लेकर चलते हैं आगे, देखिए यहां पर ये पीवी सिंधु दिख रही है आपको, ध्वजवाहक जो है वो किसे बनाया गया था? तो यहां पर जो है वो मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु दोनों थे, मतलब कि दोनों आएगा, आंसर में क्या आ जाएगा, दोनों। मनप्रीत सिंह हॉकी के कैप्टन है और पीवी सिंधु बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो ये दोनों जो है वो ध्वजवाहक थे उद्घाटन समारोह में। इसी प्रकार पूछा जाएगा कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 के समापन समारोह में ध्वजवाहक किसे बनाया गया, तो यहां पर थे शरद कमल और निकहत जरीन, ठीक है। तो ये देख सकते हैं यहां पर दोनों की फोटो, तो यहां पर भी आ जाएगा, दोनों को जो है वो समापन समारोह में ध्वजवाहक जो है वो बनाया गया। सोलह प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत ने कुल इकसठ मेडल जो है वो जीते हैं, ठीक है।
भारत ने 2010 दिल्ली राष्ट्रमंडल खेलों में 101 पदक जीते थे, जिसमें 38 स्वर्ण थे, 27 रजत और 36 कांस्य पदक शामिल थे। और इस बार 2022 Commonwealth Games में भारत ने 22 स्वर्ण, 16 रजत और 23 कांस्य समेत कुल 61 पदक जो है वो जीते हैं। मोस्ट आईएमपी है, इकसठ पदक आपको याद रखना है, एग्जाम में डायरेक्ट जो है वो आपसे पूछा जा सकता है। सत्रहवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन रहा या किसने प्राप्त किया शीर्ष स्थान? तो शीर्ष स्थान पर रहा है ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए यहाँ पर एक पदक तालिका यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है। तो इस पदक तालिका में आप देख सकते हैं कि पहले स्थान पर कौन है? ऑस्ट्रेलिया। कुल कितने हैं? 178 पदक के साथ में जो है वो पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, स्वर्ण कितने मिले हैं इसको? सड़सठ, सिक्सटी सेवन। उसी प्रकार इंग्लैंड जो है वो दूसरे स्थान पर एक सौ छिहत्तर पदक के साथ में, कनाडा जो है वो बयानवे पदक के साथ में तीसरे स्थान पर, और इस लिस्ट की सूची में जो है वो चौथे नंबर पर भारत रहा है। भारत कुल इकसठ पदक के साथ में जो है वो चौथे स्थान पर रहा है। तो याद रखिएगा फोर्थ प्लेस जो है वो किसकी है? भारत की। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है और ये पदक तालिका भी जो है वो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ठीक है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता? तो देखिए पहला पदक जो है वो जीता था संकेत ने। किसने जीता था? संकेत ने। वेट लिफ्टिंग वाले जो प्रतियोगिता होती है उसके अंदर में भारत के लिए पहला पदक जीता था, सिल्वर मेडल, किसने? संकेत ने। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? तो पहला स्वर्ण पदक जीता मीराबाई चानू ने। ठीक है यार, यहाँ पर देख सकते हैं मीराबाई चानू ने। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए बैडमिंटन में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? तो बैडमिंटन में पहला स्वर्ण पदक जीता पीवी सिंधु ने। शटलर पीवी सिंधु, शटलर मतलब बैडमिंटन की जो प्लेयर होती है उसको कहते हैं। तो पीवी सिंधु ने जो है राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बैडमिंटन में पहला और अपने करियर का पहला महिला सिंगल गोल्ड मेडल जीता। पीवी सिंधु जो है वो कनाडा में जो है कनाडा की मिशेल, इनका नाम याद रखिएगा, मिशेल ली को हराकर स्वर्ण पदक जीता। ये नाम इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि पीवी सिंधु ने किसे हराकर जो है वो स्वर्ण पदक जीता। तो कनाडा की मिशेल ली को हराकर जो है वो स्वर्ण पदक जीता है, याद रखिएगा। इक्कीसवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भाग लेने वाली भारत की सबसे कम उम्र की एथलीट कौन है? तो भारत की सबसे कम उम्र की एथलीट जिनका उम्र जो है वो मात्र जो है वो चौदह साल रहा। ठीक है, तो चौदह साल की जो है वो अनाहत सिंह, अनाहत सिंह चौदह साल की जो है वो स्क्वैश प्लेयर है, ये ये रही हैं इस बार राष्ट्रमंडल 2022 में सबसे छोटी खिलाड़ी भारत की तरफ से। चौदह साल की अनाहत सिंह दिल्ली से हैं, वह स्क्वैश प्लेयर हैं जो इन दिनों बर्मिंघम में चल रही Commonwealth Games में भारत की तरफ से खेल रही हैं। ठीक है, बाईसवां प्रश्न है, भारत ने कुश्ती में कुल कितने पदक जीते? तो भारत ने कुश्ती में कुल बारह पदक जीते हैं, ठीक है? कितने पदक जीते हैं? कुल बारह पदक जो है वो कुश्ती में जीते हैं। और इसका डिटेलिंग थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा, देख लीजिएगा एक बार, क्योंकि कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तेईसवां प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? देखिए, इसका भी अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो यह किया जाएगा विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया के अंदर में। कहां पर किया जाएगा? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया के अंदर में। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के किस खिलाड़ी ने सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं? तो भारत के कौन सा खिलाड़ी है जिसने सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं? तो वह है शरद कमल। शरद कमल ने जो है वो चार मेडल जीते हैं, जिसमें तीन गोल्ड और एक सिल्वर मेडल है, ठीक है? याद रखिएगा, ये टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं। कौन? अचंता शरत कमल इनका नाम है, ठीक है? तो याद रखिएगा। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कुल कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया? पच्चीसवां और लास्ट प्रश्न था, तो इसको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताइएगा। देखिए, बहुत मेहनत से जो है वो आप लोगों के लिए वीडियो तैयार किए जाते हैं, तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा, इससे हमको जो है वो थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो इसलिए आप सभी से जो है वो रिक्वेस्ट है कि लाइक करके जाइएगा, और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय।